Hello everybody and welcome back, this is Swati Gupta, Chartered Accountant आज में आपको India's 115, that is revenue from contracts with customer एक बहतरीन practical example समझाती हो जो आपको practically apply करने में भी बहुत काम आएगा और आपके ICI question के हिसाब से भी बहुत important है Page No. 3.99, Module No. 1, CA Final, FR का Page Chapter No. 3 Page No. 3.99 Illustration No. 65 यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आपको transaction price मिला मतलब आपने contract किया उसके तहत आप कुछ goods or services दे रहे हो तो वो इखटे payment कर देते हैं वैसे आपको contract का इखटे payment हो रहा है ठीक है अब आप इसको अपने allocate कैसे करोगे और दूसरी बात अगर over the period of time है जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है over the period of time कि आपको कई महिनों में कई सालों में आपको यह revenue record करना है तो फिर आप कितने महिने में कितना record करोगे यह कैसे पता चलेगा ठीक है इसी बारे में आभी देखेंगे यह example में क्या है कि आपको एक construction का contract मिला है तो आपको एक building बना के देना है उसके साथ साथ lift लगा के देना है एलेवेटर लगा के देना है तो आपका काम क्या है building बना के देना और साथ में lift लगा के देना यह पूरा का पूरा एक performance obligation है पूरा का पूरा एक performance obligation है, क्योंकि building पूरी तभी मानी जाएगी जब उसमें elevator भी लग जाएगा, और फिर आप अपना control और बोल सकते हो, वो particular building को transfer कर दो क्यों, okay, good, कोई दिक्कत नहीं है, अब revenue record कैसे करें, जितनी-जितनी cost लग जाए ना input method पर, जितनी-जितनी cost लग तो आप 20% revenue record कर लोगे, समझ आती है बात, अब बात समझो, यह percentage कैसे निकालेंगे, कितना लग जाए है, तो हम क्या बोलते, estimated है, कि माल लो एक लाक रुपया cost लगेगी, ठीक है, पर अभी तक 20,000 cost लग चुकी है, तो इस साब से, input cost method बोलते हैं, कि अभी तक जितना input लग कर लो उस particular period के लिए, are you clear, example से देखते है, illustration no. 65, uninstalled material, on 1st January 2001, an entity contracts to renovate a building, including the installation of new elevators, ठीक है, construction करना है, building का, renovation करना है, और lift लगानी है, the entity estimates the following with respect to the contract, transaction price कितना है, 50 लाक रुपय, यह आपका revenue है, तरीक है, total revenue है, कितना है, 50 लाक रुपय, expected cost कितनी है, कि elevator 15 लाक रुपय की आईगी, और other cost जो लगेगी, वो 25 लाक, ऐसे करके आपका costing लग जाएगी, 40 लाक, तो 40 लाक तो जेब से cost लग जाएगी, और revenue कितना मेलेगा, 50 लाक, मतलब 10 लाक का सीधा-सीधा profit है, अगर आप यह वाला contract करते ह तो, होई दिखकतनी है, तो entity purchases the elevator, अब company ना, जो construct करके दे रही है, वो elevator को बनाती नहीं है, आगे से purchase करती है, और फिर यह वाली contract में install कर देगी, ठीक है, तो purchase करा इसने elevator या फिर lift बोल सकते हो, and they are delivered to the site, 6 months before they will be installed, और उसको transfer भी चंट्रोल कर देती है, वो purchase करने के पाद म जैसे ही building ऐसा है न, कि आप अगले से मैंने में complete होजेगी, तो lift को उधर पुचा देती है, the entity uses input method based on cost, क्या करती है, मतलब कि यह progress measure कैसे करती है, अपने cost के basis पर, input cost के basis पर, ठीक है, the entity has incurred other cost of 5 lakh, मतलब 31st मार्श 2001 तक, इसने 25 लाक में से other cost का पांच लाक रुपे अल्रेड़ी इंकर कर लिया, 25 लाक रुपे एस्टिमेटेड था, 31 मार्श तक इसने 5 लाक रुपे अल्रेड़ी इंकर कर लिये, तो 5 lakh divided by 25 lakh इतना हुआ, मतलब अभी तक 20% cost लग चुकी है, 20% cost लग चुकी है, इसका मतलब 20% आप revenue भी recognize कर जकते हो, आल प्रुम जोगे लगे का रिया, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो अपने को बात समझाई, कि 50 lakh का revenue है, ठीक है, अब इसमें elevator पे तो इन्होंने कोई काम किया नहीं है, सिर्फ पर सिफ 15 lakh की खरीदी है, ठीक है, तो इन्होंने 15 lakh का purchase किया है, ठीक है, purchase किया है, जो कि directly attributable है, elevator पर, कोई दिकत, तो as it is costing लग गई, अब सिंस यह खरीद चुके है, तो यह 100% costing लग गई ना इसकी, कुछ बचा थोड़ी है, 100% पैसा दे दिया, कुछ बोले, installment में देंगे, बाद में देंगे, नहीं, तो 100% पैसा लग गई, यह other cost को cover करेगा, अब यह other cost में से कितना 20% लग चुका है, तो आप revenue भी कितना record करोगे, 20% record करोगे, 20% incurred हो चुका है, ठीक है, तो आप अपना revenue भी 35 लग का 20% record करोगे, मतलब 15 लाग रुपे तो पूरा 100% और 35 लग का 20% आप अपना revenue record करोगे, ठीक है, अब यह दोनों ए कि performance obligation है, क्योंकि पूरा काम complete होगा, तभी जाके पूरे 50 लाग रुपे मिलेंगे, है ना, चल, solution देखते है, cost to be incurred comprise two major components, एक तो elevators लगाना है, और cost of construction करना है, पर since यह पूरा का पूरा project एक ही है, elevator इसका part है, तो यह कोई distinct, not a distinct performance, ऐसा नहीं है, ऐसा है कि यहाँ पर, कि elevator या फिर आप बोलते हो, जो जो lift, उससे अखेले benefit ले सकते हो, अखेले ही काम आसकते है, नहीं, building तो जरूर ही हो, इसके धाचा तो चाहिए, तो हमने बोला, elevators separate नहीं है, distinct नहीं है, अपने आप से अपने, आप on its own benefit नहीं दे सकता, the cost of elevator is substantial है, overall project के ले और पहले ही होगी, तो 100% अपने include कर लिया, upon delivery at site, customer acquires control of the elevator, control भी transfer होगे, मतलब, over the period of time, आप record कर सकते हो, over the period of time, record करोगे, तो मतलब, 31st मार्स तक आपको कितना record करना है, and there is no modification done to the elevators, which the company only procures and delivers at site, nevertheless, as part of material used in overall construction project, the company is a principal in the transaction with customer, or for such elevator also, तो आपको input method के लिए, वो दे रखिये guidance, आप देखेंगे, आपका 50 lakh क्या है, transaction price, 50 lakh transaction price है, कोई करनी है, elevator की cost 15 lakh है, और cost, other cost कितनी है, 5 lakh है, कैसे पता चला, question ने कुद ने बोला है, कि अभी तक 5 lakh की cost incur हो गई है, 5 lakh, 25 lakh का कितना है, 20%, ठीके ये भी calculate करनी है, अब revenue कितना recognize कर 30 lakh plus 35 lakh का 20%, are you clear? एक बार question को देखो, answer देखो, कोई doubt हो को मुझे सरूर से बता, ऐसे ही हम सारे examples को class में ही discuss करते हैं, आप description box जरूर से check out करते हैं, मिलते हैं अपने आगे की वीडियो में, till then, take care, be safe, stay tuned